मेवात जिले के ग्राम पंचायत सह सोलह के अंतर्गत गांव घुसपैठी में शुक्रवार सुबह 11 बजे के करीब तालाब में डूबने से एक लड़की की मौत हो गई। लड़की के डूबने की खबर से क्षेत्र में हड़कंप मच गया और बड़ी संख्या में लोग तालाब किनारे पहुंच गए। लगभग तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद ग्रामीणों द्वारा तालाब से मृतक लड़की के शव को बाहर निकाल लिया गया। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस भी मौके पर पहुंच गई और कार्रवाई में जुट गई। वहीं आसिफ ने पत्रकार को जानकारी देते हुए बताया कि पाटुका निवासी तंजी पुत्री हसन शुक्रवार सुबह गांव की अन्य महिलाओं के साथ घुसपैठी पहाड़ की तरफ पशुओं के लिए चारा लेने गई थी। चारा काटने के दौरान जब वह थक गई तो वह पहाड़ों के बीच बने एक तालाब के किनारे बैठ गई। इसी दौरान उसका पैर फिसल गया और तालाब में डूब गई। वहां पर मौजूद अन्य महिलाओं ने अपने स्तर पर तंजी को तालाब से निकालने के लिए अपने स्तर पर कोशिश भी की, लेकिन कामयाब नहीं हो सकी। उन्होंने किसी तरह ग्रामीणों को सूचना दी। लड़की के डूबने की खबर मिलते ही गांव में हड़कंप मच गया, जिसके बाद बड़ी संख्या में आसपास के ग्रामीणों की भीड़ इकट्ठा हो गई। लगभग तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद ग्रामीणों द्वारा तालाब से सबको बाहर निकाला गया। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। वहीं लड़की के शव को अपने कब्जे में लेकर आगामी कार्रवाई में जुट गई है। ग्रामीणों ने बताया कि मृतक लड़की का परिवार आर्थिक रूप से बेहद गरीब है। उन्होंने प्रशासन से मृतक के परिजनों के लिए आर्थिक मदद की गुहार लगाई है। तो वहीं कुछ लोगों का कहना है कि लड़की तालाब में नहाने के लिए गई थी, जो गहरे पानी में जाने की वजह से वह डूब गई थी। आप देख रहे हैं नूंह से लियाकत अली की रिपोर्ट।
ये जो लड़की मरी है पाटूके की, ये आती है न्यार के लिए पाटूके के पाटूके से आती है ये घुसबेटी के पहाड़ में। ये वहाँ पर न्यार करती है, फिर इसे गर्मी लगती है, एक तालाब भरा रहता है, उसमें जब ये नहाने के लिए उतर जाती है, जब ये डूब के मर जाती है। फिर इसकी बहन को पति पता चलती है, इसकी बहन जाती है बुलाने के लिए। घुसबेटी का खोक आता हूँ रोड पे रोड पे आते आदमी उन पे नहीं निकलती। फिर गांव धुड़ावट में ऐलान होता है, ऐलान के बाद गांव धुड़ावट के घुसबोटी के पाटू के आदमी आते हैं। फिर इस धुड़ावट का अलीम था उसने लिखा।